हेलो, गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। तो स्वागत है आप लोगों का हमारे एक न्यू ब्लॉग में। तो आज का ब्लॉग किया है मैंने सुबह से स्टार्टिंग, तो मैं नहा धो के बिल्कुल फुर्सत हो चुकी हूँ। और आज ना बच्चों के लिए लंच में क्या बनाएंगे आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, तो बने रहिए आप हमारे पूरे ब्लॉग में। तो गाइस ना, क्योंकि बच्चे ना सुबह स्कूल जाते हैं तो उनको ना कुछ ना कुछ चाहिए ही होता है, तो उनके लंच के लिए तो मैं ना जल्दी से फटाफट से सारी तैयारियां कर लेती हूँ खाने की, यानी कि बच्चों की लंच की भी और साथ साथ में खाने की भी। तो आप लोग बने रहिए हमारे पूरे ब्लॉग में। तो गाइस आज देखिए कुछ हम खास और नया बनाने वाले हैं और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो मिलते हैं हम सब्जी वगैरह काट के और चलती हूँ अपनी किचन में, फटाफट बना के आप लोगों को दिखाएंगे कि आज हम क्या बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने सब्जी तैयार कर ली है, यानी कि आलू है, गाजर है, गोभी है, मटर है और प्याज है। इन सारी चीज़ों को मैंने साफ पानी से धुल के इनको काट लिया है, यानी कि मटर को छील लिया है, क्योंकि बच्चों के लिए सुबह कुछ न कुछ चाहिए ही होता है खाने के लिए, लंच के लिए। तो फिर ना मैंने सारी चीज़ें काट ली हैं, आलू, गाजर और गोभी। तो आज हम बनाएंगे मिक्स सब्जी और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो यहाँ पे मैंने रख दी है गैस पे कढ़ाई और कढ़ाई में डाल दिया है मैंने सरसों का तेल। और ये गाजर वाली सब्ज़ी ना बहुत ही टेस्टी लगती है सच में, आप लोग भी बनाइए, खाइए और कमेंट करके ज़रूर बताना। तो यहाँ पे सरसों का तेल गर्म हो गया था, तब मैंने डाल दिया है प्याज और प्याज अच्छे से भुन गया था। उसके बाद मैंने डाले कुछ मसाले, तो मसाले में है हल्दी और धनिया पाउडर, और इनको भी अच्छे से भूंज ले रहे हैं। उसके बाद ना ये जो मसाले अच्छे से भुन जाएंगे, जब इनमें से ऑयल निकलना स्टार्ट हो जाएगा तभी हम इसमें डालेंगे गोभी और गाजर, जो मैंने पहले से ही काट के रखी है। तो पहले ही से मैंने काट के रखी है। तो यहाँ पे देखिए कितने मतलब मसाले भुन चुके हैं और इनमें से ना तेल निकलना स्टार्टिंग हो गया है। तो देखिए कितने अच्छे से मस तो तेल निकलना स्टार्टिंग हो गया था मसालों में से, यानी कि मसाले भुन गए थे। उसके बाद मैंने मटर डाली है और मटर ना मैं ये डाल के और फिर मैंने डाली है गोभी है, गाजर है, इन सारी चीज़ों को डाल दिया है। क्योंकि इन सारी चीज़ों को ना मैं मसाले में अच्छे से, खूब ही अच्छे से इनको फ्राई करेंगे, यानी कि खूब अच्छे से इनको भूनेंगे। और पहले मतलब सारी चीज़ें मैं पहले इनको तेल में फ्राई करती इतना तो काफ़ी टाइम भी लगता, और क्या है ना बच्चों की बस भी जल्दी आ जाती है, तो इस वजह से नहीं हो पाता। तो इस वजह से मैंने साथ में ही डाल दिए थे मसाले में गोभी, गाजर, आलू और मटर। अब इनको मैं सारी चीज़ें अच्छे से मिला ले रही हूँ। फिर उसके बाद मैंने डाला है लाल मिर्ची पाउडर और फिर थोड़ा सा मैंने डाल दिया है गरम मसाला। अब इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिला दे रही हूँ सारे मसाले और ना फिर जल्दी जल्दी से बना रही थी क्योंकि बच्चे भी परेशान कर रहे थे कि मुझे तैयार करो तैयार करो। तो इस वजह से मैंने जल्दी जल्दी से ये सब्ज़ी बनाई है और स्वाद अनुसार मैंने नमक डाल दिया है यहाँ पे। और ये देखिए कितनी अच्छे से सब्ज़ी बन गई है, एकदम बहुत अच्छा कलर आया है। तब तक मैंने हरा धनिया भी काट लिया था, फिर हरा धनिया भी इसमें मिला दिया। और यहाँ पे देखिए मैंने जल्दी जल्दी आटा लगाया है बहुत फटाफट से। और यहाँ पे लग गई मैं पराठे बनाने में। और यहाँ पे देखिए लंच पैक करने लगी हूँ मैं। यहाँ पे बच्चों की सब्ज़ी ठंडी हो गई थी तो मैंने बच्चों की लंच टिफ़िन में लगा दी है सब्ज़ी। और उसके बाद मैं ना पराठे लगाएँगे तो पराठे के लिए ना मैं इनसे बोल रही थी कि जल्दी जल्दी से बच्चों के खाना खाना रख दो क्योंकि बच्चों की गाड़ी आने वाली है। और यहाँ पे मैं खाना बना चुकी थी पूरी फैमिली का, यानी कि बिल्कुल फुर्सत होने वाली थी। और कुछ मेरा काम था क्योंकि कल है शिवरात्रि, तो शिवरात्रि की थोड़ी बहुत हम सफाई कर रहे थे। यहाँ पे हमारा फ्रिज ना बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था तो इसको हम कोलिन से साफ़ कर रहे हैं क्योंकि ये बच्चे ना गंदे हाथ लगा देते हैं गीले, तो उसमें ना बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो इस वजह से मैं ना इनको कोलिन से साफ़ कर रहे हैं। और ये देखिए एकदम चमकने लगेगा, ये लगेगा कि नया फ्रिज आ गया है, इतना अच्छा साफ़ हो जाता है। तो इससे ना मैं कपड़े से रगड़ रही थी, पहले तो मैंने पेपर से रगड़ा था, तो फिर मैंने सोचा इस कपड़े से ही सूखा हुआ कपड़ा है, कॉटन का है, तो ये गीला कपड़ा नहीं है, बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था फ्रिज हमारा। तो इस वजह से हम इसको खूब अच्छे से साफ़ कर दे रहे हैं रगड़ के। और ना कोलिन तो खैर ज़्यादा लग ही गया था, लेकिन फ्रिज हमारा चमकने लगा था, ऐसे लग रहा था कि बिल्कुल नया आ गया है। और फिर मैंने इस पुराने वाले फ्रिज को भी साफ़ कर दिया है। इसमें हमारा ना किचन का ही सामान था और ये कुंदे ना एकदम बहुत भद्दे भद्दे से लग रहे थे, तो मैं इनको कुंदों को साफ़ कर रही थी। फिर ना मैंने कुछ खिड़की पर भी डाल दिया था कोलिन, तो मैंने सोचा खिड़कियों से नहीं काम चलेगा और साफ़ भी नहीं हो रहे थे। इस पर क्या है, ये लकड़ी के थे तो खूब अच्छे से नहीं साफ़ हो रहे थे, लेकिन कुंदे मैंने ना कोलिन से साफ़ करे थे खिड़कियों के। और फिर बाकी की जो खिड़कियाँ थी वो मैंने गीला कपड़ा करके और खूब अच्छे से रगड़ के पोंछ दिया था, सो एकदम चमकने लगी थी। तो ये उधर देखिए चने का साग सूख रहा है।
तो सारे काम से मैं हो चुकी हूँ बिल्कुल फुर्सत और खाना पीना बना खा के कपड़े वगैरह भी धुल के डाल दिए धूप में सुखाने के लिए। और आज हमारे यहाँ पर बहुत तेज़ वाली धूप निकली है और ना आप लोगों को दिखाती हूँ, बहुत तेज़ वाली धूप है सच में। और ना सारे काम भी मैंने कर लिए, कपड़े भी धुल के डाल दिए। तो यहाँ पे देखिए कितनी तेज़ वाली धूप है और मैंने कपड़े वगैरह भी धुल के डाल दिए हैं धूप में सुखाने के लिए। मौसम ना बिल्कुल साफ़ है, आज ना कोई ज़्यादा कपड़े नहीं थे, बस वही थे दो चार छः जोड़ी बच्चों के और एक एक यानी कि एक एक जोड़ी पूरी फैमिली के थे। तो सभी के धुल के डाल दिए हैं और यहाँ पे चने का साग और मेथी सूख रही है धूप में, क्योंकि नीचे से उठा के ना ऊपर डाल दी है। तो सारे काम से अब मैं हो चुकी हूँ बिल्कुल फुर्सत और कर रही हूँ बच्चों का इंतज़ार। बच्चे आएँगे तब उनको खाना वगैरह देंगे और उनके कपड़े वगैरह भी धुल के डालेंगे, क्योंकि कल है शिवरात्रि तो कल नहीं कर पाएँगे तो आज ही आज आज ही सारा काम कर देंगे। बच्चों के बैग वगैरह भी गंदे हो गए हैं तो ये भी धुल के डाल देंगे तो दो दिन में सूख जाएँगे अच्छे से। कुछ आज की धूप लगेगी, कुछ कल की लगेगी, क्योंकि बैग ना थोड़े मोटे होते हैं तो जल्दी सूख नहीं पाते हैं। तो इस वजह से बस बच्चों का ही इंतज़ार कर रही हूँ। तो आज का ब्लॉग मैं यहाँ पे एंड कर रही हूँ। अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।